आपने हमारे वीडियो को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन घंटी को भी दबा दीजिए ताकि आपको नए से नए वीडियो देखने को मिल सकें। अब गर्मियों की छुट्टी आने वाली है, इसीलिए दादी माँ आप सबको बड़ी सुंदर सुंदर कहानी सुनाने वाली है, आनंद ही आ जाएगा। आज मैं आपको सात बहनों और एक बंदर की कहानी सुना रही हूँ। एक किसान था, उसके सात लड़कियाँ थीं। सातों लड़कियाँ बहुत ही सुंदर थीं। तो एक दिन किसान की पत्नी ने कहा कि ऐसा मन कर रहा है कि बड़ा खाएं, बड़ा दही बड़ा खाएं। तो उसने कहा कि हम इतना पैसा तो है नहीं है कि हम सातों लड़कियों को बड़ा खिला सकें, इसलिए एक काम करते हैं कि तुम बड़ा की दाल डाल दो और हम कल लड़कियों को जंगल में छोड़ आएंगे। उसने कहा ठीक है। तो उसने एक कप बड़े की दाल डाल दी। अब किसान ने अपनी लड़कियों से कहा, बेटा चलो हम तुम लोगों को जंगल से बेर खिला लाते हैं, बहुत अच्छे अच्छे बेर जंगल में लगे हुए हैं। तो सातों लड़कियां खुशी खुशी अपने पिता के संग चल ली और उस किसान ने ले जाकर बेर के पेड़ के नीचे उसको छोड़ दिया सातों लड़कियों को, और कहने लगे, देखो उस पेड़ के नीचे ये चद्दर बिछा है और मैं वहाँ जाकर सो रहा हूँ, तुम लोग पेट भर के बेर खा लेना और फिर हमारे पास आ जाना। तो लड़कियों ने कहा ठीक है। तो लड़कियाँ आराम से पेट भर के बेर खाने लगीं और पिता ने चद्दर ओढ़ा बिछा दिया और धीरे से वहाँ से चला गया। अब लड़कियों ने कहा कि चलो पेट भर गया है, दोपहर भी हो गई है, अब अपन अपने पिताजी को जगा देते हैं। ने कहा ठीक है। तो लड़कियां आईं और सातों लड़कियों ने चद्दर हटाया तो वहाँ सिर्फ चद्दर था, पिता तो थे नहीं, क्योंकि पिता को तो दही बड़ा खाना था, तो वो अपने घर वापस आ गए थे। अब सातों लड़कियां रोने लगीं। तो एक पेड़ की डगार पर एक बंदर बैठा था। तो बंदर नीचे आया। बंदर ने कहा, भाई क्यों रो रही हो? तो लड़कियों ने कहा कि हमारे पिताजी हमको जंगल में छोड़कर चले गए हैं, अब हम लोग क्या करें? तो उसने कहा कोई बात नहीं, पास में ही हमारा झोपड़ा है, वहाँ चलो, हम तुम सबको पानी पिलाते हैं और खाना खिलाते हैं। तो सब लड़कियाँ उस बंदर के संग चली गईं। अब बंदर ने कहा, देखो हम अपने झोपड़े में तुमको तभी रखेंगे जब तुम लोग हमसे शादी कर लो। तो सात लड़कियों ने कहा ठीक है, अब करते तो क्या ना करते, है ना, हैं। तो उनने कहा ठीक है भैया, हम तुमसे शादी करने के लिए तैयार हैं। सातों लड़कियों ने बंदर से शादी कर ली। कुछ दिनों बाद उनके यहाँ सातों के यहाँ एक एक बंदर पैदा हो गया।
अब भाई था एक उसका बड़ा भाई तो कुछ दिनों बाद भाई ने कहा कि माँ, हमारी बहनें कहाँ गईं? तो उन्होंने कहा कि भैया, हम लोग घर का खर्चा नहीं उठा पाते थे, इसलिए हमने तुम्हारी बहनों को जंगल में छुड़वा दिया। तो उसने कहा, ऐसा क्यों कर दिया आपने? मैं बड़ा हो जाऊंगा और अपनी बहनों की शादी करूंगा, मैं अपनी बहनों को लेने जा रहा हूँ। तो वह पिता से पूछकर उसी जंगल में पहुंचा। चलते चलते जब वह रात होने लगी तब उसे बंदर का घर दिखा। तो वह चुपचाप उस बंदर के घर में घुस गया। उसके यहाँ तो सो छोटे छोटे सात बंदर भी और हो गए थे। तो बंदर के बच्चे, जब वे बहनें बेचारी आपस में काम कर रही थी और कह रही थी कि वो बंदर आएगा और बहुत मारेगा, जल्दी जल्दी काम कर लो। तो भैया ने सुना तो भैया ने कहा, खोलो। तो उनने कहा, ये तो भैया की आवाज़ लग रही है। तो बहनों ने खोला, जैसे ही दरवाजे खोले तो भैया खड़ा था। तो सभी बहनें खुश हो गईं, अरे भाई आ गया, भाई आ गया, भाई आ गया। तो बहनों कहा, जल्दी जल्दी पूड़ी हलवा और गुजियाँ बनाई और भैया को जल्दी खिला दी। और भैया से बोली, भैया इस नांद के नीचे छिप जाओ। एक नांद थी उनके यहाँ मट्टी की, तो उसके नीचे उनने अपने भाई को छिपा दिया। अब बंदर आया तो उसके साथ छोटे छोटे बंदर थे। तो वे पहले एक बंदर पहुंचा तो उसने कहा, दादा दादा तेरो सारो मेरो मामा माई को सग भाई और ताते ताते गूझा कीने नान तरे छिपाई। तो बंदर ने कहा, है क्या कह रहा है? तो वो बंदरिया कहने लगी, अरे ये तो ऐसा कुछ ना कुछ कहते ही रहते हैं, बंदर हैं। दूसरा आया, दूसरे ने कहा, दादा दादा तेरो सारो और मेरो मामा माई को सग भाई और ताते ताते गूझा कीने नान तरे छिपाई। सो लड़कियाँ आ गई, कहने लगी, अरे कि का बापा और परेशान करने लगे उनको, थके थकाए आए हैं, जैसे तैसे तो वे खाना को खर्चा चला रहे हैं, हम ही और का साथ कम हते, तुम सात और हो गए। और उनने जल्दी जल्दी बंदर को खाना खवाओ और बंदर को लिटा दो, थोड़ी सी दारू पिवा दी, सो बंदर गहरी नींद में सो गओ। अब सुबह भई, सो बंदर कहने लगो, अब हम जा रहे हैं काम करबे, जब हम कछु लिया हैं जब तो तुम्हारे खा पाई पाहो, इतने जने हो गए तुम्हारे। तो बंदर चलो गो काम करबे। सो बंदरियों अब बहनों ने सोची कि चलो भग चलिए, कही हो चलो भग चलिए। सो भैया को निकालो, जल्दी से पूड़ी बनाई और जो है सब्जी बनाई और भैया को बाहर निकालो और एक बंदर को चकिया से बांध दो, एक बंदर की पूंछ में झाड़ू बांध दी, एक बंदर की हाथ में वो रस्सी दे रही, वो कुआं से पानी भरन लगो। एक बंदर को जो है का कहा उठे एक कमरा में छोड़ गई और पान में घुंघरू बांध गई और एक बंदर के लाई सो सब बंदरों के बीच में बिठा गई, बांध गई और सात ही बहनें चली गईं। सात ही छोटे छोटे बंदरों को भी बांध गई। अब का भओ कि बंदर आओ शाम के, सो बंदर ने कही कि खोलो।
सो को खोले, कोई ना खोले। बाहर वो एक बंदर नाचे और एक बंदर झाड़ू लगाए, एक बंदर चकिया चलाए, जैसे ही वे घूमे वैसे ही सब चले, और एक बंदर रेहट चलाए। तो वो कहने लगो, देखो तो काम कर रही ठटरी की बने सबरी और दरवाजो नहीं खोल रही हैं, मैं बाहर खड़ो कब से तो सारो सामान ला दें। बंदर ने फिर आवाज़ लगाई, अरे सुनती हो, अरे दरवाज़ा तो खोलो, ए मुन्नू की माँ, ए चुन्नू की माँ, ए गन्नू की माँ, दरवाज़ा तो खोलो। अब भी बहन तो होए तो वे दरवाज़ो खोलें, बंदरों को तो वे सब बांध गई थी, सो कौन बंदर कैसे दरवाज़ो खोल तो। अब ने कही कि का करें, का हो गो जी, आज दरवाजे का ही नहीं खोल रही है, और देखो तो पीस रही हैं, पानी भर रही हैं, झाड़ू लगा रही हैं, हैं और जो है रेहट चला रही, सब कछु काम कर रही और दरवाज़ो नहीं खोल रही। सो बंदर ने एक लात मारी, सो दरवाज़ो तो वो उड़को हतो, सो खुल गओ। सो बंदर अंदर गओ। सो उन्हें बंदर ने देखो कि अरे एक बंदर चकिया से बंधो है, सो वो चक रहो है तो चकिया चल रही है, एक की पूंछ में झाड़ू बंधी है सो वो चल रहा है तो झाड़ू लग रही है, एक बंदर रेहट से बंधो है सो वो रेहट चल रहा है, एक बंदर के पाँव में घुंघरू बंधी है सो वो चल रहा है सो घुंघरू बज रही हैं। अब तो बंदर को बहुत ही दिमाग खराब हो। बंदर ने पूछी, काय रे कहाँ गई माताई? सुबह बंदर कहने लगे कि कल तो हमने दादा तुम्हें बताई थी, हैं कितनी हमारे कह रहे थे, सुना ही नहीं रहे थे आप कि मामा दादा तेरो सारो माई मेरो मामा और माई को सग भाई और ताते ताते गूझा कीने और नान तरे छिपाई। कल मामा आए थे सो मम्मी हरन ने गुजिया बनाई थी, पपरियाँ बनाई थी और बढ़िया हलवा बनाओ तो पूड़ी बनाई थी और आपको तो वही रोटी सब्जी खवाई थी और मामा को जल्दी जल्दी बना के खवा के और नांद के नीचे छिपा दो तो। और जैसे ही सवेरो भाव आप काम करवे गए सो सातों बहनें और मामा जल्दी जल्दी और शहर चले गए। अब बंदर को बड़ी गुस्सा आई। बंदर ने अपने सात ही बच्चों को खोलो और उनको खावे पीवे दो। अब कहने लगो, रुको हम जा रहे सो लेवा के आ रहे। सो बंदर उचकत उचकत उछलत कूदत ई शहर ऊ शहर ऊ शहर ऊ शहर और ढूंढत ढूंढत उन सातों बहनों के घरे पहुंच गए। तो कही, अरे दमाद आ गए, दमाद आ गए, दमाद आ गए, स्वागत करो स्वागत करो। अरे दमाद आए सो सबरे आरती उतारन लगे, टीका करन लगे। सो बंदर बड़ो खुश हो, कहने लगो, अरे हमें पहले मालूम हो तो, तो हम उनको पहले ना भेज देते, ये तो हमारा तो स्वागत हुई है। सो बंदर बड़ो खुश हो गो और बंदर मारे शान के और बड़ो है फूल गो। सो उनने कही, अरे मामा को मामा जल्दी ले आओ, जल्दी मामा एक काम करो, जल्दी साले खटिया बिछाओ हैं और का कहा थे के पलंग बिछाओ, वो पे जो है चदरा बिछाओ, दरी बिछाओ, चदरा बिछाओ, दमाद आ गए कहाँ बैठे।
सो उन लोगों ने पहले ही व्यवस्था कर ली थी, एक गड्ढा खोद लाओ तो वो गड्ढा में थोड़ी कोयला वोयला, लकड़ियाँ कड़ियाँ, कंडा अंडा सब डाल रहे थे। और जैसे ही मामा को खटिया डारी तो वह खटिया हती पोली और उन कंडों लकड़ियों में उनने जाके आगी लगा रही थी। सो आगी लगाई, सो आगी जलन लगी। बंदर को का, बंदर तो बड़े ताव में है तो कि अरे अरे तो स्वागत होत है जब ससुराल जाओ, ससुराल में तो बड़ो ही स्वागत होत है भैया, अब तो हमें जो स्वागत तो बहुत अच्छा लग रहा हो। तो बंदर एड़ के गए, वो उचक के वो खटिया पे बैठे, तो खटिया तो हती पोली, सो बंदर मैं चद्दर के दरी के वो नीचे चले गए। और जैसे ही वो नीचे गड्ढा में गए तो उते जल रही थी आग। सो खूब आग जली और बंदर चिल्लाए, बचाओ बचाओ बचाओ। अब बे बहुएँ बे बिटियाँ कहें, ले खा लो मालपुआ, ले खा लो रसगुल्ला, ले जे तुमने इतने डंडा मारी थी, अब खा लो बे डंडा। और बे सात ही बहनें जितनों उन्हें कष्ट दो तो बंदर ने उनको सातों गिनाए और कहें, ले अब खा लो, पेट भर जाए तुम्हारा है। और वो बंदर चिल्ला चिल्ला के और बई में मर गओ। जब मर गओ तो वो लड़का ने अपनी सातों बहनों को अच्छे अच्छे घर में ब्याह करो। ये कहानी से हमें जा शिक्षा मिलत है कि हमें अपने बच्चों को कहीं भेजना नहीं चाहिए, किसी दूसरे के पास नहीं भेजना चाहिए, हमें उनकी स्वयं रक्षा करना चाहिए। आपको शायद हमारी कहानी पसंद आए तो एक लाइक तो कर ही दिया करिए, लाइक में तो पैसे लगते नहीं हैं, हैं, और थोड़ी बहुत शेयर भी कर दीजिए आपके दोस्तों को, है ना, जिससे और लोग भी इस कहानी का आनंद उठा सकें। ये तो बहुत पुरानी कहानियाँ हैं जो दादी आपको आज सुना रही हैं।